नमस्कार प्यारे बच्चों, आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel Aryabhata तर्कशाला में बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा अंग्रेजी वर्णमाला टॉपिक का नेक्स्ट टाइप है और ये जो टाइप है हमारा, यहाँ पर अगर पहले हाफ को, पहले अर्धांश को उसी क्रम में लिखा जाए और दूसरे अर्धांश को चेंज कर दिया जाए, यानी कहने का मतलब यह है कि पहले अर्धांश को अल्फाबेट ए से लेकर एम तक उसी सीक्वेंस में लिखा जाए और दूसरे हाफ को जेड से शुरू करते हुए एन तक लिखा जाए, यानी पहले तेरह अक्षर तो सीधे क्रम में हो और बाद के तेरह अक्षर जो है ये पलटे हुए हों। इस पर आधारित प्रश्न है। तो इसको सबसे पहले हम इसके कॉन्सेप्ट को समझेंगे। एक बार इस वाली वीडियो से पहले आप, हमने जो इस पर और टाइप्स की वीडियो बनाई है जिनका लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, वहां पर आप जरूर से जरूर जाकर देख लें। देखिए, हमने बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में बात करी थी कि हमें ये चीज तो पता होनी चाहिए कि यदि हमारे प्रश्न में दो बार बायां बायां दे रखा हो या फिर दो बार दायां दायां दे रखा हो या फिर एक बार बायां और दायां दे रखा होगा और अंत में दाहिना और बायां, ये चार चीजें हमें पता होनी चाहिए कि प्रश्न में अगर इस तरीके से दे रखा होता है तो हम घटा के लिखते हैं, घटाने के बाद क्या आता है, लेफ्ट साइड आती है। अगर यहाँ पर राइट राइट वैल्यू दे रखी होती है तो भी घटाते हैं, तब क्या आता है, राइट साइड आती है। अगर प्रश्न में बायां और दायां दे रखा होता है तब हम जोड़ते हैं और जोड़ने के बाद वैल्यू क्या आती है जो प्रश्न में पहले दे रखा होता है। और सबसे लास्ट में अगर प्रश्न में दाहिनी ओर दे रखा हो और फिर बाईं ओर दे रखा हो तब निष्कर्ष के रूप में दाहिनी ओर आता है। यह है कॉन्सेप्ट की बात। लेकिन आज का जो हमारा टाइप है जिसमें हम बात कर रहे हैं कि वर्णमाला के दूसरे हाफ को, दूसरे अर्धांश को, दूसरे अर्धांश को पलट दिया जाए, यानी अंतिम जो तेरह अक्षर हैं इनको पलट दिया जाए। तो देखिए इसके लिए हमें कुछ समझना है। देखिए जैसे हमारी मान लीजिए कोई वैल्यू है लेफ्ट पर, लेफ्ट में हमारी वैल्यू है, ऐसे मान के चलें कि लेफ्ट में वैल्यू है आठ, कितनी वैल्यू है, आठ है। अब बाईं ओर से हम काउंट करना चालू करेंगे तो देखिए लेफ्ट आठ की वैल्यू तो हमारे यहां तक आ जाएगी, क्योंकि तेरह तक तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो हमें लेफ्ट आठ तक के लिए तो जो भी हमारे अल्फाबेटिकल ऑर्डर होते हैं, अल्फाबेटिकल ऑर्डर होते हैं तेरह अक्षर तक, हमें उनको फॉलो करना है। भाई तेरह नंबर तक एम है तो एम तक तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमें उनकी हर अल्फाबेट की पोजीशन पता है। लेकिन शुरुआत तो हमारी जब जेड से हो रही है तब हमें फोकस करने वाली बात है। मान लीजिए हमारे पास कोई ऑर्डर आ गया, ऑर्डर का मतलब यह है कि निष्कर्ष आ गया लेफ्ट में और इस तरीके से आ गया लेफ्ट में पंद्रह निकालने के बाद। अगर ऐसी इसी सीरीज में कहूं कि बताइए कि बाईं ओर से पंद्रहवां अक्षर क्या होगा, तो तेरह तक तो आपको समझ में आ गया। लेकिन अब आपको क्या काम करना है, क्योंकि आपको इनका क्रम जो याद है वो तो सीधे ऑर्डर में याद है ए से लेकर जेड तक। अब आपको यहां ये देखना है कि ये जो वैल्यू है ये तेरह से कितनी ज्यादा है, तेरह से कितनी ज्यादा है, दो ज्यादा है। तो जितनी ये ज्यादा है इसको आप सत्ताईस में से घटा देंगे। कितने में से घटा देंगे, सत्ताईस में से। और सत्ताईस में से घटाने के बाद जो वैल्यू आएगी, जो वैल्यू आएगी उस इस वैल्यू का हम अल्फाबेट्स देखेंगे कि पच्चीस पर क्या आता है।
25 पे क्या आता है? बाई आता है। तो हमें याद क्या रखना है, देखिए अगर हमारा ये जो सीक्वेंस है अगर इस वाले क्रम में आ रहा है, पलटे हुए दूसरे अर्धांश में, पलटे हुए अर्धांश में आ रहा है या दूसरे पलटे हुए हाफ में आ रहा है, तो जेड से लेकर और जो एन तक के अल्फाबेट्स हैं इनके लिए क्या करना है हमें कि अगर लेफ्ट की वैल्यू 15 या 16 या 17 यानी 13 से ज्यादा आ रही है तब आपको क्या करना है, जितनी ज्यादा होगी वो 27 में से घटा देंगे, वहां पर आपको जो है तुरंत आपका पोजीशन एग्जैक्ट पोजीशन का माना जाएगा और वो आपको अल्फाबेट्स पता चल जाएगा। ऐसे ही यदि अगर हमारे पास राइट की वैल्यू अगर हमें निकालनी होती, किसकी वैल्यू, मान लीजिए सर राइट की वैल्यू है, राइट कितना दे रखा है, राइट दे दिए मान लीजिए 7, राइट 7 की वैल्यू अगर हम कैसे पता करेंगे इस वर्णमाला में, क्योंकि राइट, राइट छोर तो हमारा ये वाला होता है और ये, ये छोर हमारा कौन सा होता है, लेफ्ट छोर होता है, ये वाला छोर हमारा लेफ्ट छोर होता है। तो अब एक बात सुनिए, हमें एन से काउंट करना है, लेकिन हम काउंट किस तरीके से करेंगे, राइट से 7 के लिए हमें देखिए क्या करना पड़ेगा, ये वैल्यू आपको 13 में ऐड करनी है, कितने में ऐड करनी है, 13 में ऐड करनी है। 13 और 7 कितने हो गए, 20। अब 20 पर आपको क्या आता है, अल्फाबेट कौन सा आता है 20 पर, 20 पर आता है टी। तो हमें काउंट भी नहीं करना पड़ा। बस देखिए क्यों हम ऐसा कर रहे हैं, देखिए 13 अल्फाबेट्स यहां हो गए और यहां से अगर हम इसकी एक्चुअल पोजीशन देखें तो एन पर कौन सा नंबर आता है, 14 नंबर आता है, तो 13 से हमें प्लस ज्यादा कर देना है। तो कहने का मतलब यह है कि ये जो पलटी हुई सीरीज है, हमारा मेन मोटो, मेन उद्देश्य यह है कि हमें इनके अल्फाबेट्स का जो हमने इनका नंबर याद कर रखा है, इनकी पोजीशन याद कर रखी है, उसी आधार पर कर लें, इनको हमें लिखना ना पड़े। चलिए उम्मीद करता हूं कि आप इतना समझ पाए होंगे। अब इसके क्वेश्चन देखते हैं कि विद इन सेकंड्स में क्वेश्चन हम कैसे हल कर पाएंगे। चलिए आज का पहला क्वेश्चन, अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से सातवें अक्षर के दाएं सातवां अक्षर क्या होगा। यानी सीरीज हमारे पास जो है वो ए से लेकर एम तक है और उसके बाद जेड से लेकर एन तक है। यानी अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश को ऐसे का ऐसे ही छोड़ दिया जाए और दूसरे अर्धांश को पलट कर लिख दिया जाए, पलट दिया जाए, तब ये प्रश्न करने हैं। तो देखिए क्या कह रहा है प्रश्न, बाईं ओर से सातवां अक्षर, यानी पहला क्वेश्चन है ये, बाईं ओर से सातवें अक्षर के दाहिनी ओर सातवां अक्षर, राइट साइड पर सातवां अक्षर क्या होगा। देखिए लेफ्ट और राइट है, तो ऐसी कंडीशन में क्या करते हैं, पहला काम हमारा ये रहेगा जोड़ना। तो जोड़ दिया, तो जोड़ने के बाद निष्कर्ष आएगा जो पहले दे रखा है प्रश्न में बायां। देखिए प्रश्न में पहले बायां दे रखा है तो बायां आ जाएगा, तो सात और सात कितना हो गया, चौदह हो गया। अब देखिए बाईं ओर से ये छोर कौन सा होता है हमारा, ये वाला छोर होता है बायां छोर, और ये वाला छोर कौन सा होता है, ये छोर होता है दायां वाला।
बाईं ओर से हमें चौदहवां लेटर काउंट करना है। तो देखिए ए से लेकर एम तक कितने अल्फाबेट्स हो गए? तेरह अल्फाबेट्स हो गए। अब तेरह के बाद काउंट करना है और सीरीज यहाँ से यानी अल्फाबेट्स यहाँ से पलट गए हैं। तो देखिए यहाँ तो इसका उत्तर हमें पता चल जाएगा क्योंकि चौदहवां अल्फाबेट कौन सा हो रहा है, जेड हो रहा है। लेकिन आपको करना क्या है, ये जितना भी फालतू है, कितना फालतू है, एक फालतू है, इस एक को आप 27 में से घटा देंगे तो जो आपके पास क्रम आएगा वो एक्चुअल पोजीशन आ जाएगी, यानी जेड 26 पर क्या आता है, 26 पर आता है जेड। तो इस प्रश्न के लिए आंसर क्या हो जाएगा, जेड। पहले हमने इसको, इसकी एक्चुअल पोजीशन निकालने के लिए क्या करा कि लेफ्ट और राइट को जोड़ दिया, जो वैल्यू आई वो देखा तेरह से कितनी ज्यादा है, जितनी ज्यादा है उसी को हमने सत्ताईस में से घटा दिया। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अंग्रेजी वर्णमाला में बाईं ओर से उन्नीसवां अक्षर, यानी लेफ्ट साइड से उन्नीसवां अक्षर के बाएं राइट साइड, यानी के बाएं, बाएं का मतलब लेफ्ट साइड, तीसरा अक्षर कौन सा होगा? यानी वर्णमाला में बाईं ओर से उन्नीसवें अक्षर के बाईं ओर तीसरा अक्षर क्या होगा? देखिए लेफ्ट और लेफ्ट दे रखा है प्रश्न में, ऐसी कंडीशन में क्या करते हैं, घटाते हैं। तो घटाने के बाद वैल्यू कितनी आ गई, सोलह आ गई। अब ये जितनी तेरह से ज्यादा है, तेरह से देखिए कितनी ज्यादा है, जितनी तेरह से ज्यादा है सत्ताईस में से वही वैल्यू हम घटा देंगे। सत्ताईस में से तीन गया तो चौबीस, और चौबीस पर क्या आता है, एक्स आता है। तो इस प्रश्न के लिए क्या आंसर आ जाएगा, एक्स। सेकंड्स में क्वेश्चन कर पाओगे अगर ये मेथड आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि अंग्रेजी वर्णमाला में दाहिनी ओर से चौदहवां अक्षर, यानी दाहिनी ओर से राइट साइड से चौदहवां अक्षर के दाहिनी ओर यानी राइट साइड कौन सा, पांचवा अक्षर क्या होगा? देखिए राइट और राइट दोनों वैल्यू सेम आ गई, ऐसी कंडीशन में क्या करते हैं, घटाते हैं। घटाने के बाद यानी चौदह में से पांच गया कितना आ गया, राइट पर नौ आ गया। अब राइट की वैल्यू के लिए क्या करना है, देखिए इधर से हमें काउंट करना है, तेरह अल्फाबेट्स यहाँ पर सीधे क्रम में थे, इसके बाद पलट गए। तो अब आपको इसके लिए क्या करना है, यदि वैल्यू राइट पर आ रही है तो इसको आपको तेरह में ऐड करना है। कितना हो जाएगा, तेरह में ये वाली वैल्यू ऐड करेंगे तो तेरह और नौ बाईस। वर्णमाला में बाईसवें क्रम पर क्या आता है, बाईसवें क्रम पर क्या आता है, बी आता है। इस प्रश्न के लिए आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। यानी राइट साइड की वैल्यू को तेरह में ऐड करना है, लेफ्ट साइड वाली वैल्यू को तेरह से जितना ज्यादा है उसको सत्ताईस में से घटा के करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्णमाला में दाहिनी ओर से पांचवा अक्षर, यानी राइट साइड से पांचवा अक्षर के बाईं ओर दूसरा अक्षर के लेफ्ट साइड दूसरा अक्षर। देखिए राइट और लेफ्ट क्या करेंगे, जोड़ देंगे। राइट पर कितना आ गया, सात आ गया। राइट सात की वैल्यू को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसको तेरह में ऐड कर देंगे। तेरह और सात कितना होता है, तेरह और सात बीस, और बीस पर क्या आता है वर्णमाला में, बीस पर आता है टी। तो इस प्रश्न के लिए आंसर क्या हो जाएगा, टी, ऑप्शन नंबर डी।
तो आज का ये हमारा जो टाइप था वो इस तरीके का था कुछ कि पहले हाफ को सीधे क्रम में यानी उसी क्रम में लिखा जाए और दूसरे हाफ को पलट कर लिख दिया जाए। तो ऐसे प्रश्न आपको विद इन सेकंड्स में कैसे कर पाएंगे, ये हमारा कॉन्सेप्ट था जिस पर हमने क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन आप बिना सीरीज लिखे यानी बिना अल्फाबेट्स लिखे बहुत आसानी से कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आज का ये टाइप आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आप चैनल पर नए हैं, आपको वीडियो पसंद आई हो, आपको ट्रिक्स बहुत अच्छी लगी हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही। जल्दी मिलते हैं किसी और टॉपिक के साथ किसी और वीडियो में। धन्यवाद।